दस वर्ष भारतीय जनता पार्टी का राज कैसे रहा, कैसे बीजेपी सत्ता में आई, उसके बारे में भी चर्चा करी। साथियों, आज से दस वर्ष पहले कांग्रेस पार्टी देश में सत्ता में थी और कांग्रेस सत्ता से इसलिए बाहर हुई थी कि उस वक्त कांग्रेस पार्टी के राज में भ्रष्टाचार जो है देश की चरम सीमा पे पहुंच गया था। जहां देश में भ्रष्टाचार को बढ़ावा कांग्रेस ने दिया, वहीं दुनिया के अंदर हिंदुस्तान की इतनी बड़ी बदनामी थी कि सबसे भ्रष्ट देश अगर दुनिया का कोई आज है, इसकी आवाज बढ़ा दे भाई, तू बीजेपी का है क्या? तू तेरे को पैसे दे रखे हैं आवाज बढ़ाने के। कांग्रेस इतनी ज्यादा बदनाम थी कि देश के लोगों ने एक फैसला कर लिया कि इस कांग्रेस पार्टी को हर हालत में सत्ता से बाहर करेंगे। और साथियों, केवल सत्ता से बाहर नहीं किया, जिस कांग्रेस की कभी देश में तूती बोला करती थी, जिसके साढ़े तीन सौ से चार सौ मेंबर पार्लियामेंट जीत करके आते थे, उस कांग्रेस पार्टी को केवल 40 मेंबर जिता करके अपोजिशन से भी बाहर करने का काम किया था। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने बड़े वायदे किए थे। अगर मैं एक एक वायदे की बात करूंगा तो बहुत लंबा समय लग जाएगा। आपने स्वयं 10 साल भुगता है भाजपा ने किस तरह से लोगों को बरगला करके सत्ता में आने का काम किया था और सत्ता में आने के बाद अपने वायदे पूरे करने की बजाय नए नए फरमान जारी किए, जिससे आम आदमी परेशान हो गया, तंग हो गया। आज जो 400 पार की बात करने वाले हैं, आज उनकी हालत इस किस्म की है कि वो 4 जून को सत्ता से बाहर हो जाएंगे। ये भाजपा 400 नहीं तो 200 भी पार नहीं करेगी। हैरानी की बात है, हरियाणा प्रदेश के अंदर कांग्रेस पार्टी के लोगों ने एक अफवाह फैला रखी है, एक प्रचार कर रखा है, केवल उसी प्रचार के माध्यम से लोगों के बीच में जाकर के वोट मांगते हैं। वो कांग्रेसी ये नहीं बताते कि हमने 70 वर्ष इस देश को किस तरह से लूटने का काम किया था। वो कांग्रेसी ये नहीं बताते कि हम भाजपा को सत्ता से बाहर करने की बजाय उसको मजबूत करने में लगे हुए हैं। प्रचार एक ही है, जहां कहीं कांग्रेस का कोई भी व्यक्ति आपको मिलेगा एक ही बात कहेगा, भाजपा को हराने के लिए अब की बार कांग्रेस को वोट दे दो। और उसके साथ चलने वाले दो चार और होंगे, वो ये कहेंगे कि अब की बार मौका पड़ा है, अब की बार भाजपा को हराने के लिए हम सबको इकट्ठा हो जाना चाहिए। साथियों, बात तो इकट्ठा होने की करते हैं और मदद भारतीय जनता पार्टी की करते हैं। कांग्रेस भाजपा को हराने की बात करती है, हराने की बजाय मदद करने में लगी हुई है। आपके सामने है, कांग्रेस पार्टी ने हरियाणा प्रदेश में पिछले 10 वर्षों से भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने लगातार भाजपा का कैसे राज चले, भाजपा की ताकत बढ़े, इसके लिए अपनी पार्टी का संगठन भी नहीं बढ़ने दिया था। केवल इसलिए संगठन नहीं बढ़ने दिया कि अगर संगठन खड़ा हो जाएगा तो तेरी असलियत लोगों के सामने आ जाएगी। तू आज जिस कांग्रेस के ऊपर अपना वर्चस्व बनाए है, उस कांग्रेस से फिर तुम बाहर हो जाएगा। जहां साथियों 10 साल में संगठन खड़ा नहीं होने दिया, वही कांग्रेस के बड़े बड़े नेताओं को इसने ठिकाने लगाने का काम किया है। ये भाजपा के कहने पे, भाजपा के इशारे पे कांग्रेस को कमजोर करने में लगा हुआ है। जहां इन्होंने संगठन नहीं बनाया, वहीं आज फिर कांग्रेस की मजबूती की बात करते हैं। आपके सामने है, करनाल के अंदर इस किस्म के हालात थे। करनाल के बच्चे बच्चे की जबान पे एक ही बात थी कि अब की बार भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो भी टिकट लेकर के आएगा हम उसको सबक सिखाएंगे। और जब मनोहर लाल के नाम का फैसला हो गया तो करनाल के लोकसभा के क्षेत्र के लोगों ने एक मन बना लिया, फैसला कर लिया कि मनोहर लाल को अब की बार चुनाव में हर हालत में हराने का काम करेंगे। लोग हराना चाहते हैं, लेकिन हुड्डा मनोहर लाल खट्टर को जिताना चाहता है।
वहां के लोगों की डिमांड थी कि वीरेंद्र मराठा को अगर टिकट मिल जाएगी तो मनोहर लाल खट्टर मनोहर लाल खट्टर को चुनाव हराना आसान हो जाएगा। उस मराठा को टिकट दिलवाने की बजाय मैंने भी यहां तक कहा था कि अगर कांग्रेस की नीयत ठीक है, कांग्रेस एक्चुअल में बीजेपी को हराना चाहती है, तो फिर कांग्रेस पार्टी को करनाल के अंदर वीरेंद्र मराठा को अपना सिंबल दे देना चाहिए। मैंने कहा कि अगर वीरेंद्र मराठा को सिंबल देंगे, चुनाव लड़ाएंगे, तो इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी बिना किसी शर्त के समर्थन देने का काम करेगी। हमारी सोच भाजपा को हराने की है, हमारी सोच इन लुटेरों को सत्ता से बाहर करने की है। लेकिन भूपेंद्र सिंह हुड्डा की नीयत ठीक नहीं है, खराब है। वो आज भी जो भी नेता कांग्रेस में थोड़ी सी अपनी जगह बनाने की कोशिश करता है, उसको दरकिनार लगाने का काम करता है। साथियों, हर वक्त एक प्रचार है, उस प्रचार को आपने तोड़ना है। इनसे ये पूछो कांग्रेस वालों से कि आज तुम प्रचार इस बात का कर रहे हो कि भाजपा को हराने के लिए कांग्रेस को वोट दे दो, आप पार्टी को वोट दे दो। ये उस पार्टी, आप पार्टी का समर्थन इन्होंने लिया, उस आप पार्टी के साथ समझौता किया है जिस आप पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को भी मानने से इनकार किया है। एसवाईएल हमारी जीवन रेखा है। एसवाईएल से सब जो सतलुज का जो दरिया है, उस सतलुज दरिया से जब पंजाब हरियाणा अलग अलग दो प्रदेश बने थे, एक फैसला हुआ था। उस वक्त जहां हमारा सीमाओं का बंटवारा किया गया, वहीं साथियों पानी का बंटवारा भी हुआ था। और उस पानी के बंटवारे में यह फैसला हुआ था कि सतलुज के दरिया से 35 लाख एकड़ फुट पानी हरियाणा को देना होगा। जहां चंडीगढ़ का फैसला हुआ था, राजधानी का फैसला हुआ, वहां पानी का फैसला किया गया। उस वक्त के अंदर नहरें बनी हुई नहीं थी, जमीनें एक्वायर करनी थी, थोड़ा समय लग गया था। और उसके बाद उग्रवाद की भेंट चढ़ गया एसवाईएल का मामला। चौधरी देवीलाल ने सन उन्नीस सौ सतासी में जब उनको यह महसूस हुआ कि बातचीत के जरिए पानी नहीं मिलेगा, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा दिया। लंबे समय तक सुप्रीम कोर्ट में केस चला और सुप्रीम कोर्ट ने 2016 को हमारे हक में फैसला कर दिया।
2016 के अंदर पंजाब में कांग्रेस की सरकार थी, हरियाणा प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी सत्ता में थी, केंद्र में बीजेपी सत्ता में थी, दोनों मिले हुए थे, दोनों पानी नहीं देना चाहते थे। फैसले में साफ लिखा था प्रधानमंत्री को, केंद्र की सरकार को, कि आप जो मर्जी फोर्स लगाए हरियाणा को उसके हिस्से का पानी उसकी नहर को कंप्लीट करवा करके देने का काम करें। लेकिन पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने उस वक्त जो कांग्रेस का था उसके ऊपर कांग्रेसियों ने प्रेशर नहीं बनाया। हरियाणा के कांग्रेस के लोगों ने जाकर के ये नहीं कहा कि हमारे साथ आप गलत कर रहे हो, बल्कि अमरिंदर सिंह ने वहां एक रेजुलेशन पास कराया कि हमारे पास पानी की जितनी भी ट्रीटी की हुई है वो हम सारी की सारी खत्म करते हैं। मामला दोबारा कोर्ट में चला गया। अब सुप्रीम कोर्ट से फिर फैसला आपके हक में आ गया। आपके हक में फैसला है। कांग्रेस का और आप पार्टी का आपस में समझौता है। आप पार्टी की केंद्र पंजाब में सरकार है। आपने साथियों सुना होगा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानने से इनकार करते हुए भगवंत मान की सरकार ने विधानसभा का सत्र बुलाया और उस सत्र में एक लाइन का प्रस्ताव पास किया, कहा कि एक बूंद पानी हमारे पास एक्स्ट्रा नहीं है, हम हरियाणा को एक बूंद पानी नहीं देंगे। ये केजरीवाल ने भी पंजाब के अंदर जाकर के भाषण देते हुए ये कहा था कि हम एक बूंद पानी नहीं देंगे। उन कांग्रेसियों से पूछो कि जो हमारा पानी नहीं दे रहे, आपका उनके साथ समझौता है, इसका मतलब आपकी नीयत भी खराब है, आप भी नहीं चाहते कि हरियाणा को उसके हिस्से का पानी मिले। अगर 35 लाख एकड़ फुट पानी हरियाणा को मिलता है तो उसका सबसे बड़ा फायदा हिसार जिले को होता है। हिसार जिले को कैसे होगा ये समझने की जरूरत है। साथियों, हमारे हिस्से में भाखड़े के पानी का जब बंटवारा हुआ था तो चार जिलों को सरकार की तरफ से उस वक्त फैसला लिया गया था कि चार जिलों को भाखड़ा का पानी मिलेगा। उसमें कैथल था, हिसार था, फतेहाबाद था, सरसा था। आज जो हमारा भाखड़ा का पानी है वो साउथ हरियाणा को दिया जाता है। हमारे हिस्से के पानी में कटौती की जाती है। अगर सतलुज का पानी आएगा तो सतलुज का पानी साउथ हरियाणा को जाएगा और हमारे हिस्से का जो साउथ हरियाणा को मिलने वाला पानी है वो हमारे यहाँ पे आएगा। उस पानी से हमें फायदा मिलेगा, हमारी ज्यादा जमीन सिंचित होगी। इन कांग्रेस वालों से पूछो कि क्या आप हमारे साथ इस तरह का भेदभाव करना चाहते हो? क्या आप हरियाणा के किसान को मारना चाहते हो? क्या आप हरियाणा के किसान के पानी को पंजाब से लेकर के आने में मदद और सहयोग नहीं करना चाहते हो? ये आपस में मिले हुए मिलकर के कहीं ना कहीं प्रदेश को, देश को कमजोर करने में लगे हुए हैं। साथियों, जब तक रीजनल पार्टियों में ताकत नहीं आएगी, जब तक रीजनल पार्टियों के नुमाइंदे ज्यादा लोकसभा में चुनाव में जीत करके नहीं जाएंगे, उसका नुकसान प्रदेश के लोगों को होगा। अगर नेशनल पार्टियां ही राज करेगी, अगर नेशनल पार्टियां ही सत्ता में रहेगी, तो फिर मान के चलो अपनी मन मर्जी के फैसले करके स्टेटों के ऊपर थोपने का काम करेगी। अपने आप को मजबूत करने के लिए रीजनल पार्टियों के उम्मीदवारों को ज्यादा से ज्यादा जिताने का काम करो। आज आपके सामने इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी ने जो उम्मीदवार दिया है, साथियों, यहां पे चार उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं। हैरानी की बात है, चारों के चारों ये कहते हैं हम चौधरी देवीलाल की लेगेसी को आगे बढ़ाने का काम करेंगे, हम उनकी नीतियों पे चलेंगे। और ये कहते हैं कि हमने चौधरी देवीलाल की नीतियों बढ़ाई है, उन्हीं से सब कुछ सीखा है। आप उनसे एक बात पूछ लो, तुम चौधरी देवीलाल की नर्सरी के तो हो, उस पर कोई दो राय नहीं है। चौधरी रणजीत सिंह ने भी चौधरी देवीलाल से राजनीति सीखी। ये जेजेपी वाले जो है, ये भी इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी में हुआ करते थे। ये जयप्रकाश भी इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी का सक्रिय सदस्य था। ये बात चौधरी देवीलाल की नीतियों को आगे बढ़ाने की करते हैं। पार्टियां इनकी सबकी अलग अलग है। इनसे पूछो, अगर तुम चौधरी देवीलाल की नीतियों को बढ़ाने वाले थे तो फिर चौधरी देवीलाल के द्वारा स्थापित गई इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी को छोड़ करके क्यों भागे? कोई कांग्रेस में चला गया, कोई भाजपा में चला गया, और कोई साथियों अपना नया राजनीतिक दल बना करके लोगों को लूटने में लग गया। आज सबके सब चेहरे आपके सामने हैं। बिना चौधरी देवीलाल के नाम के बिना इन लोगों की नैया पार नहीं हो सकती। अगर आप सही मायने में चौधरी देवीलाल के सच्चे सिपाही हो, आप चौधरी देवीलाल की विचारधारा को आगे बढ़ाना चाहते हो, तो फिर उन तीनों को सबक सिखाओ और सुनैना को एक एक वोट दे करके ज्यादा से ज्यादा वोटों से जिताने का काम करो।
भाजपा ने बड़े बड़े वायदे करके सत्ता में आई, एक वायदा पूरा नहीं किया, केवल साथियों झूठ बोलने का काम किया था। जिस कांग्रेस को सत्तर साल पहले आपने दस साल पहले नकारा, आपको हैरानी होगी सुन करके, दोनों पार्टियां किसानी की बात करती है, लेकिन किसान के लिए जब मैनिफेस्टो लिखा जाता है इनका, उसमें कहीं कोई चर्चा नहीं की जाती। भाषण देते हैं राहुल गांधी, भाषण देते हैं भूपेंद्र हुड्डा, कहते हैं एमएसपी का कानून बना देंगे, कहते हैं किसानों के लिए स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू कर देंगे। उनका मैनिफेस्टो पढ़ करके देखना, कहीं एक शब्द भी किसान के लिए नहीं लिखा कि हमारी सरकार बनने के बाद किसान को क्या देंगे। इस भारतीय जनता पार्टी ने जिसने तीन काले कानून बनाए थे, इनके प्रधानमंत्री ने जब काले कानून वापस लिए तब वायदा किया था कि एमएसपी का कानून बनाऊंगा। आज उनके मैनिफेस्टो में भी कहीं एमएसपी का जिक्र नहीं है। ये केवल और केवल किसान के नाम पे राजनीति करके किसान को गुमराह करके वोट लेना चाहते हैं। अब किसानों को इकट्ठा हो जाना चाहिए। भाजपा और कांग्रेस को सबक सिखाने के लिए अपनी ताकत दिखानी चाहिए। जब तक तुम अपनी ताकत नहीं दिखाओगे, जब तक अपनी ताकत को समझोगे नहीं, तब तक आपका इसी तरह से शोषण होता रहेगा। साथियों, अगर भाजपा को बदलना चाहते हो, तुम चाहते हो कि भाजपा की सरकार सत्ता से जाए, चाहते हो कि नहीं चाहते हो? चाहते हो तो हाथ खड़े करो मेरे साथ एक बारी के चाहते हो। अगर तुम चाहते हो भाजपा की सरकार जाए तो फिर अपनी सोच बदलनी पड़ेगी। जब तक सोच नहीं बदलोगे इसी तरह शोषण होता रहेगा, इसी तरह से झूठे प्रचार में फंस करके कहीं ना कहीं गुमराह होते रहोगे। सोच बदलने के लिए चौधरी छोटू राम की बात को याद करो। चौधरी छोटू राम कहते थे, ऐ भोले किसान दो बात मान ले, एक बोलना ले सीख, दूसरा दुश्मन पहचान ले। अगर कांग्रेस पार्टी आपकी दुश्मन ना होती तो आप भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में क्यों लेकर के आते? दस साल पहले इसीलिए कांग्रेस का सफाया किया था कि कांग्रेस लुटेरों का एक बड़ा गिरोह है, जिसने इस देश को लूटा, देश को बदनाम कराया। फिर भारतीय जनता पार्टी के झांसे में आए। उन्होंने जो वायदे किए थे, आपने ये मान लिया था पूरे हो जाएंगे। वायदे पूरे करने की बजाय दस साल परेशान किया। अब भाजपा को सत्ता से बाहर करना चाहते हो, अब फिर कहीं ना कहीं कांग्रेस के बहकावे में आ रहे हो।
ये सोच बदलो, अपनी ताकत बढ़ाओ, और अपनी ताकत तब बढ़ेगी जब साथियों हरियाणा के 10 साल के इतिहास को देखोगे कि इस 10 वर्ष के अंदर किस पार्टी ने आपके साथ न्याय कराने में आपके साथ खड़े होने का काम किया। किसी भी वर्ग की बात ले लो, यहां पे अनेक एजिटेशन इन 10 सालों में हुए, और उन 10 सालों के अंदर अगर किसी ने किसी के साथ न्याय कराया, बड़ी भूमिका निभाई, तो केवल इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के कार्यकर्ताओं नेताओं ने निभाई। एसवाईएल की लड़ाई की बात थी, अकेले इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी ने लड़ी। हमने जेल भरो आंदोलन चलाया, हमने पंजाब के रास्ते बंद किए, हरियाणा का उसका हक मिले इसके लिए पंजाब में जाकर के गिरफ्तारियां दी, जेल काटने का काम किया। वहीं साथियों, आंगनबाड़ी आशा वर्कर्स के ऊपर सरकार जुल्म ढा रही थी, वो केवल उनको याद दिला रहे थे बीजेपी वालों को कि आपका हमारे साथ वायदा था कि हम आने के बाद आपको परमानेंट करने का काम करेंगे, पक्की जॉब देने का काम करेंगे। आप परमानेंट करने की बजाय हमारे साथ विश्वासघात कर रहे हो। हजारों हजारों की संख्या में आशा वर्कर और आपकी जो आंगनबाड़ी की वर्कर इकट्ठी हुई, उन्होंने अलग-अलग जिलों के ऊपर अपने धरने प्रदर्शन किए। हमने जिलों में उनके धरने प्रदर्शनों में शामिल होकर के उनके साथ न्याय के लिए लड़ाई लड़ी उनकी। जब वो चंडीगढ़ में गई मांग करने के लिए, केवल इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी थी जिन्होंने उस प्रदर्शन में उनके साथ शामिल होकर के सरकार को उनका मानदेय बढ़ाने पे मजबूर करने का काम किया था। विधानसभा में उस वक्त उनकी आवाज अगर कोई बना तो केवल इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी बनी। साथियों, गेस्ट टीचर जो कांग्रेस ने लगाए थे, जिनको बीजेपी वालों ने पक्का करने की बात कही थी, उस आंदोलन के अंदर जब उन पे लाठियां भाजी जा रही थी, जब उन्हें नौकरी से निकाला जा रहा था, मैं सारे एमएलए को साथ लेकर के उनके आगे जाकर के खड़ा हो गया था। सरकार को मजबूर किया, जहां बाहर लड़ाई लड़ी वहां हाउस में भी उनकी लड़ाई लड़ने का काम किया। किसान आंदोलन चला, उस किसान आंदोलन में भी सबसे बड़ी भूमिका अगर किसी ने निभाई, सबसे सक्रिय काम किसी ने किया तो सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के कार्यकर्ताओं ने किया था। कहां थे ये कांग्रेस वाले? कहां था भूपेंद्र सिंह हुड्डा? कहां था ये जयप्रकाश, जो आज ये कहता है कि हमने किसानों के लिए लड़ाई लड़ी, किसानों का काम किया। एक जगह एक धरने पे अपनी फोटो दिखा दे कि हमने वहां जाकर के समर्थन दिया, वहां जाकर के उनके बीच में बैठने का काम किया। एक दिन नहीं आए थे।
आज हितैषी बनते हैं। अगर सही मायने में उनकी लड़ाई लड़ी, अगर उनकी ताकत बढ़ाई, अगर किसान आंदोलन को किसी ने मजबूत किया तो इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी ने किया था। एक समय ऐसा भी था, किसान नेताओं ने जब मेरे सामने प्रस्ताव रखा कि अभय सिंह जी आप अगर मदद करना चाहते हो तो इस्तीफा देकर क्या हो, मैंने एक मिनट नहीं लगाई, तुरंत विधानसभा से इस्तीफा देकर के किसानों के बीच में जाकर के बैठ गया था। साथियों, आज समय, आज मौका है ऐसे लोगों को सबक देने का। इस लोकसभा के चुनाव में अगर आप सबक सिखाओगे तो विधानसभा में इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी जब जून, अब जब अक्टूबर में चुनाव होगा तो प्रदेश में सत्ता में आ जाएगी। आज हालात इस किस्म के हैं, हर व्यक्ति आपसे जुड़ना चाहता है, हर व्यक्ति आपके साथ खड़ा होना चाहता है। दस दिन का समय, दस दिन दिन रात एक करो, एक एक घर में जाओ, अपने बूथ को मजबूत करो, बूथ को जीतने का काम करो। किसी भी अफवाह पे ध्यान मत दो। साथियों, चुनाव के समीकरण दो दिन में बदल जाया करते हैं, तुम्हारे पास दस दिन का समय है। हालात आपके पक्ष में होते जा रहे हैं। कुरुक्षेत्र में मेरे खिलाफ भी इसी तरह की बातें कांग्रेस और आप पार्टी के लोगों ने कही थी, लेकिन हमने लगातार लोगों के बीच में गए, लोगों के साथ खुल करके चर्चा करी, लोगों से बातचीत करी। आज कुरुक्षेत्र का एक एक मतदाता इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के साथ खड़ा है। आप थोड़ी सी मेहनत करो, आपकी मेहनत का फल आपको जरूर मिलेगा। लोग आप पे विश्वास करते हैं, आपकी पार्टी पे भरोसा करते हैं। लोग चौधरी देवीलाल की नीतियों की सरकार बनाना चाहते हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि जितने साथी आज आप यहाँ पे आए हो, आज से जाकर के अपने अपने गांव में, अपने अपने अड़ोस पड़ोस के गांव में, रिश्तेदारों में, भाईचारे में, दोस्त मित्रों में लगातार बातचीत के जरिए पार्टी के साथ जोड़ करके हिसार लोकसभा से सुनैना को जिताने का काम करोगे। करोगे ये प्रयास?